आज के नौजवान की दुनिया कुछ और है। आज का नौजवान तो जुड़ा हुआ है इंटरनेट से, उसे जो ज्ञान है हमारे बुजुर्गों के पास ये ज्ञान नहीं था। आज के नौजवान का अपना नजरिया है और आज का नौजवान, यही नौजवान जो हमारे madhya pradesh का, हमारे धार का निर्माण करेगा भविष्य में। अगर इसका भविष्य अंधेरे में रहा तो कैसा निर्माण होगा madhya pradesh का? आज का नौजवान में अपनी सोच है, उसकी तड़फ कोई कमीशन या ठेके की नहीं है। आज का नौजवान तो व्यवसाय का मौका चाहता, आज का नौजवान अपने हाथों को काम चाहता है और जब तक इसे ये काम और व्यवसाय का मौका नहीं मिलेगा, हमारे नौजवान की पीड़ा को पहचानने की आवश्यकता है। यह सबसे बड़ी चुनौती है हमारे सामने। हमारे madhya pradesh में औद्योगिकरण चौपट, औद्योगिकरण चौपट, जितने उद्योग madhya pradesh में 15 साल में नहीं लगे, उससे ज्यादा उद्योग तो बंद हो गए। आज का नौजवान चाहता है, पढ़ लिख लिया, चला गया, इंजीनियरिंग कर ली, कॉलेज में चला गया, पोस्ट ग्रेजुएशन कर ली, सोचता है उसे rojgar मिलेगा। बेचारा वो तो गांव के लायक नहीं रहा, शहर के लायक नहीं रहा, तो रहा कहां का? उसकी पीड़ा, उसका दुख पहचानने की आवश्यकता है। इसलिए मैं कहता हूं, सबसे बड़ी चुनौती हमारे नौजवानों की भविष्य की है। कैसे हमारे नौजवानों का भविष्य उज्जवल होए, यह चुनौती हमारे सामने है। और हमने तो शुरुआत करी है, हमने शुरुआत करी है कि लोगों को madhya pradesh में एक विश्वास होए, madhya pradesh की पहचान बदली जाए, तभी तो निवेश आएगा, तभी तो लोग आएंगे कि madhya pradesh में उद्योग लगाएंगे, तभी यहां आर्थिक गतिविधि बनेगी। किसी की गाड़ी चल जाए, किसी की दुकान खुल जाए, किसी का व्यापार चल जाए, ये तो तभी संभव है जब आर्थिक गतिविधि आती है। अभी तो शुरुआत है, मैं घोषणा नहीं करता। मैंने कहा था जिस दिन मैं मुख्यमंत्री बना कि मैं घोषणाएं नहीं करूंगा, घोषणाएं नहीं करता, क्योंकि madhya pradesh में सबका पेट भर गया था घोषणाओं से। 15 साल shivraj सिंह ने घोषणाओं करी थी, घोषणाओं से तो तालियां बज जाती हैं, सब भूल जाते हैं। shivraj भी घर बैठ गए, क्योंकि इतनी 12, 13, 14 हजार घोषणाएं कर दी, हिसाब किताब नहीं देते, हिसाब किताब नहीं देते। तो मैं घोषणा नहीं करता, इतना ही कहना चाहता हूं, ये तो एक शुरुआत है, और भी योजनाएं हैं, और भी योजनाएं हैं। हमारी कुक्षी माइक्रो इरिगेशन योजना है, ये सब योजना है, ये शुरुआत है, ये तो ट्रेलर है, समझ गए ना, ट्रेलर है, ये ट्रेलर की शुरुआत।
मैं घोषणा नहीं करता ना, मैं नहीं नहीं मैं कह रहा हूं, मैं घोषणा नहीं करता, ये मैं तो इतना ही कहता हूं कि मैं आपको निराश नहीं होने दूंगा। आपने मुझे, आपने मुझे बल और शक्ति दी है। हम ना तो गुमराह की बात करते हैं, और मैं तो धार के आदिवासियों को, आम जनता को बधाई देना चाहता हूं। गरीब हैं आप, भोले भाले हैं, पर सच्चाई समझते हैं। इन सबको आपने जब चुना, आपने इनका तो साथ दिया, पर उसके साथ सच्चाई का साथ दिया। आपने सच्चाई पहचानी और यही मैं आपको बधाई देता हूं। नौजवानों याद रखिएगा, बोलने वाले, घोषणा करने वाले, भड़काने वाले, आलोचना करने वाले बहुत आएंगे, पहचान लीजिएगा उन्हें। आपको तो सच्चाई का साथ देना है। आपने सच्चाई का साथ देने का उदाहरण बनाया है, इतिहास बनाया है। सच्चाई का साथ देते रहिए, यही सबसे बड़ी आपकी शक्ति है। लंबी चौड़ी बातें कर लेते हैं, कितनी बातें shivraj सिंह कहते थे, याद है shivraj सिंह जी की। और आप तो आप modi जी को सुनिए, modi जी को सुनिए, modi जी कितनी बड़ी बातें करते थे नौजवानों के प्रति, ये होगा, rojgar होगा। ये तो पुरानी बात हो गई, दो करोड़ rojgar आएंगे, दो करोड़ तो छोड़िए, दो लाख का नाम दे दीजिए modi जी। कहते थे किसानों, कृषि को मैं लाभ का धंधा बनाऊंगा। सबसे ज्यादा आत्महत्या तो पिछले पांच साल में हुई। और ये modi जी आज आप नौजवान की बात नहीं करते, करते आज नौजवान की बात नहीं सुनेंगे उनसे, आप किसानों की बात नहीं सुनते modi जी से। modi जी क्या करते हैं? पाकिस्तान की बात करेंगे, पाकिस्तान की बात करेंगे आपका ध्यान मोड़ने के लिए। ये कलाकारी की राजनीति, ये गुमराह की राजनीति, राष्ट्रवाद का राष्ट्रवाद की बात करेंगे। और कौन सा पाठ पढ़ाएंगे ये राष्ट्रवाद का? मैं तो पूछता हूं shivraj सिंह जी से, modi जी से, मुझे एक नाम बता दीजिए जो आपके पार्टी में स्वतंत्र संग्राम सेनानी रहा हुआ होए। एक स्वतंत्र संग्राम सेनानी नहीं रहा, और ये कांग्रेस को पाठ पढ़ाने आए हैं। कलाकारी देखिए, वारे shivraj, ये कलाकारी कैसे जनता का ध्यान मोड़ते हैं। नौजवानों, माताओं और बहनों, आपको इस कलाकारी से सावधान रहना है। ये आएंगे, आलोचना करते हैं, भाई मेरे तो चौदह महीने हुए, shivraj जी आइए, कुक्षी आइए, धार आइए, आप हिसाब किताब दीजिए पहले। आलोचना तो चौदह महीनों की आप करते रहिएगा, पंद्रह साल का हिसाब किताब दीजिए जनता को।
ये हिसाब किताब तो देंगे नहीं, पर आलोचना करेंगे। पहले तो घोषणा की आदत थी, अब आलोचना की आदत है। मुंह बहुत चलता है, मुंह बहुत चलता है, पर इन्हें दुख नहीं दिखता, इनको दुख नहीं दिखता, इनकी आंखें नहीं चलती, इनको हमारे नौजवान की आवाज नहीं सुनाई पड़ती, इनके कान नहीं चलते, कान नहीं चलते, आंख नहीं चलती, मुंह बहुत चलता है, बहुत मुंह चलता है इनका। तो मैं तो आपसे यही कहूंगा, हमारे और भारतीय जनता पार्टी के बीच में अंतर क्या है? ये अंतर भी आपको समझना है। ये अंतर सोच का है। जब हम सोचते हैं, हम आदिवासी समाज के बारे में सोचते हैं। भारतीय जनता पार्टी जब सोचती है, वो सोचती है कि हम आरक्षण को कैसे कम कर दें या आरक्षण को हम गायब कैसे कर दें। ये सोच का अंतर है। हमेशा इनकी दिल की आवाज आपको पहचाननी है, इनके हृदय से क्या निकलता है, इनका हृदय से जो बात निकलती है। ये आदिवासियों के बारे में नहीं सोचते, ये सोचते हैं कि कैसे हम समाप्त करें जो आज आरक्षण है। कभी-कभी मुंह से बात निकल जाती है, फिसल जाती है। जो नीतियां बनाई हमारे आदिवासी समाज के लिए कांग्रेस पार्टी ने बनाई, इंदिरा गांधी जी ने बनाई। इंदिरा गांधी जी ने ये नीतियां बनाई कि हमारा आदिवासी समाज सुरक्षित रहे। मैं तो पूछना चाहता हूं भारतीय जनता पार्टी से कि आपकी कौन सी नीति बनी? आप बताइए, पिछले 60 साल में आपने कौन सी नीतियां बनाई, आपने कौन सी नीतियां का समर्थन किया? ये सोच का अंतर है। जब हम सोचते हैं, हम नौजवानों के बारे में सोचते हैं, हम किसानों के बारे में सोचते हैं। ये सोच का अंतर है, ये हमारे नजरिए का अंतर है और यही आपको समझना है। हम हो सकता है कहीं हम असफल हुए, पर हमारे सोच में खोट नहीं है।